श्री हरि विष्णु नमः। तो कैसे हैं आप सभी? मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज का वीडियो है पूर्णिमा के लिए। फाल्गुन मास की पूर्णिमा छः व सात दोनों तारीख में पड़ रही है। बड़ा कंफ्यूजन है क्योंकि holikadahan तो सात तारीख को है और जब holikadahan होता है तभी पूर्णिमा का व्रत रखा जाता है। तो देखिए ये कंफ्यूजन इसलिए है क्योंकि छः तारीख को शाम को पूर्णिमा तिथि शुरू हो रही है और सात तारीख को शाम को ही पूर्णिमा तिथि समाप्त हो रही है। तो आप दोनों ही दिन व्रत रख सकते हैं। जैसे कि छः तारीख को अगर आप व्रत रखते हैं तो शाम को पूरा चंद्रमा निकलेगा, यानी कि रात को आप जब चंद्र को अर्घ देंगे तो पूरा चंद्रमा ही आपको प्राप्त होगा, इसीलिए आप छः तारीख को व्रत रख सकते हैं। सात तारीख को भी आप व्रत रख सकते हैं, परंतु सात तारीख को शाम तक पूर्णिमा रहने वाली है, लेकिन शाम को ही चांद भी दिख जाता है, तो छः या सात के बीच में आप अर्घ देंगे तो सात तारीख को भी आप व्रत रख सकते हैं। परंतु सात तारीख को आपको छः या सात के बीच में ही अर्घ दे देना है, क्योंकि तब तक के लिए ही पूर्णिमा है। holikadahan इस बार सात तारीख को ही होना है उदया तिथि के अनुसार। तो यदि आप छः को भी व्रत रखते हैं या सात को भी व्रत व्रत रखते हैं तो सत्यनारायण की कथा अवश्य कीजिएगा। ज़्यादातर घरों में पूर्णिमा के दिन सत्यनारायण भगवान की कथा होती है। अगर आप छः को व्रत रखते हैं, यानी कि सोमवार को अगर आप व्रत रखते हैं, तो पूर्णिमा पर आप जो कथा करेंगे वो कथा आप छः बजे के बाद ही करें, यानी कि शाम को करें। लेकिन अगर आप सात तारीख को holikadahan वाले दिन मंगलवार को व्रत रखते हैं तो उस दिन आप कथा दिन में ही कर लें, क्योंकि शाम को पूर्णिमा तिथि समाप्त हो जाएगी। सत्यनारायण भगवान की कथा का वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी। उसमें मैंने आपको करके दिखाया है क्या-क्या सामग्री सत्यनारायण भगवान की कथा में चाहिए। अगर आप घर पे स्वयं से कथा करना चाहते हैं, पंद्रह या बीस मिनट का समय लगता है पूरा कथा करने में। लेकिन अगर आप ब्राह्मण को कराना चाहते हैं, बुलाकर ब्राह्मण से करवाना चाहते हैं तो अति उत्तम है। परंतु क्योंकि होली का समय है तो सब बिज़ी होते हैं तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। देखिए बिज़ी शेड्यूल में अगर मुश्किल है तो आप स्वयं से भी कथा कर सकते हैं। बुक आती है बाज़ार से, उसमें पढ़ के आप कथा कर सकते हैं और उसकी क्या-क्या सामग्री उसमें लगती है उसका वीडियो ऑलरेडी मैंने डाला हुआ है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। इसके अलावा पूर्णिमा पर शिव परिवार की पूजा अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि चंद्रदेव की पूजा होती है और चंद्रदेव शिव जी के सर पर विराजमान है। शिव भगवान ने उन्हें अपने सर पर अपनी जटाओं में धारण किया हुआ है, आप जानते हैं। तो शिव परिवार की पूजा की जाती है। जब रात को चांद निकलता है तो चंद्रमा से पहले शिव परिवार का स्मरण करते हुए हमें अर्घ देना चाहिए और उसके बाद ओम चंद्रमा से नमः करके, या आपको जो भी मंत्र आता है, कुछ भी नहीं आता है तो ओम नमः शिवाय, जय चंद्रदेव भगवान की, इस तरह से भी आप कर सकते हैं सिंपल शब्दों में। लेकिन उस दिन शिव परिवार का पूजन ज़रूर होता है। आप सुबह शिव परिवार का पूजन करें, शाम को आप सत्यनारायण भगवान की कथा करें और शाम को सॉरी सूर्य नहीं, चंद्रमा को अर्घ देकर हमें व्रत खोलना चाहिए। इस व्रत में ऐसा कुछ नहीं है कि आप अन्न नहीं खा सकते हैं, रात के समय आप व्रत खोल सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि आपने किस तरह के व्रत धारण किए हुए हैं पूर्णिमा पर। तो इसलिए आप चाहें तो अन्न ग्रहण कर सकते हैं या फलाहार भी कर सकते हैं। रात के समय जब आप चंद्र को अर्घ देंगे तो खीर का भोग लगाया जाता है। खीर का भोग माँ लक्ष्मी जी को भी अति प्रिय होता है, भगवान शिव परिवार को भी खीर का भोग लगाया जाता है। तो ये लक्ष्मी को लक्ष्मी को प्रसन्न करने का भी एक उपाय उस दिन किया जाता है कि खीर का भोग ज़रूर बनाएं आप, यदि कर सकते हैं तो। पूर्णिमा के दिन पहले खीर का भोग मंदिर में भोग लगाएं, शिव परिवार को भोग लगाएं, माता लक्ष्मी को भोग लगाएं और उसके बाद परिवार के साथ ग्रहण करें। तो ये थी पूर्णिमा की सिंपल विधि। आपको ये विधि कैसी लगी? इस तरह के ही वीडियोस के साथ बने रहिएगा। हम औरतें अपने तीज त्यौहार कैसे मनाते हैं, कैसे हम व्रत उपवास रखते हैं, इन सब के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। हर हर महादेव।